वहीं इससे पहले मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कल अपने जोधपुर प्रवास के चौथे दिन सर्किट हाउस में जनसुनवाई की और दो घंटे चली इस जनसुनवाई में रोजमर्रा से ज्यादा भीड़ सीएम के समक्ष पेश हुई और उन्होंने वहां शामियाने में खड़े एक एक व्यक्ति से ज्ञापन लिए और संबंधित अधिकारियों से जानकारी लेते रहे। फरियादी सीएम के समक्ष हाथ जोड़े दिखे तो किसी ने सीएम का आभार जताया। मुख्यमंत्री ने समस्याएं सुनते हुए त्वरित समाधान के लिए अधिकारियों को निर्देश दिए। उन्होंने कलेक्टर हिमांशु गुप्ता से भी इस बारे में जानकारी ली। जनसुनवाई के दौरान ही मुख्यमंत्री गहलोत सर्किट हाउस में दोपहर करीब 12 बजे तेज गर्मी के कारण असहज हुए और अपने कमरे में लौट गए और करीब एक घंटे बाद सीएम फिर से जनसुनवाई करने आए। हालांकि सीएम के नजदीकियों और तैनात डॉक्टर्स ने तबीयत खराब होने जैसी किसी भी प्रकार की कोई पुष्टि नहीं की। अधिकारियों ने चिकित्सकों से दर्द निवारक दवा जरूर मंगवाई थी। इधर जनसुनवाई से पहले सीएम गहलोत रातानाड़ा गणेश मंदिर में पूजा अर्चना करने गए तो वहां पर चंद्रकला टांक से मिले, जिनका कुछ समय पहले ही चिरंजीवी योजना में घुटनों का ऑपरेशन हुआ था।